नमस्कार, मैं हूँ जूही वर्मा और आप देख रहे हैं Newslivemp dot com. और सिंधिया शिवराज से जुड़ी हुई बड़ी खबर है। बड़ी खबर ये है कि जो भी वादे Jyotiraditya scindia को किए गए, हार के बाद उन वादों में कुछ कटौती की जा सकती है, या ये भी आरोप लग रहे हैं अब सिंधिया खेमे की तरफ से शिवराज सिंह चौहान और बीजेपी पर कि उनके साथ डबल गेम होने की संभावनाएं भी हैं। इस तरह की अटकलें सियासी गलियारों में बहुत जोर शोर से फैल रही हैं और उसकी वजह सिर्फ ये है कि जो वादा, जो पद देने की अभी तक अटकलें लगाई जा रही थी सिंधिया समर्थक को, वो शिवराज ने अपने बेहद करीबी को दे दी है, जिसके बाद से ये माना जा रहा है कि शिवराज आखिर क्या चाहते हैं, किस तरह की चाल सिंधिया खेमे के खिलाफ चल रहे हैं, ये समझ पाना अभी फिलहाल मुश्किल हो रहा है Jyotiraditya scindia के लिए भी, उनके समर्थकों के लिए भी और खुद बीजेपी के चुनिंदा नेताओं के लिए भी जो अभी तक शिवराज के कदम से अनजान है। मामला सारा तब शुरू हुआ जब खबर आई कि Jyotiraditya scindia से मुलाकात हुई है सीएम शिवराज की। हालांकि 40 मिनट इंतजार के बाद 10 मिनट सिंधिया से वो मिले और उसके बाद ये खबरें आई कि उनके समर्थक, खासतौर से जो हार गए हैं इमरती देवी, गिरिराज दंडोतिया के राजनीतिक पुनर्वास के लिए शिवराज और सिंधिया की मुलाकात चल रही है। सिंधिया ने मुलाकात के बाद भी यही कहा और पहले भी यही कहा कि अंतिम फैसला शिवराज का होगा, पर खबरें थी कि वो लगातार दबाव डाल रहे हैं कि उनके जो खास समर्थक हैं उनका कुछ पुनर्वास होना चाहिए ताकि वो आने वाले चुनाव में बहुत दमखम से चुनाव लड़ सकें, चुनाव प्रचार कर सकें और वापस जिस सीट पर हारे हैं वहां पर वापसी कर सकें। इसमें खबर आई कि इमरती देवी को महिला वित्त एवं विकास निगम का अध्यक्ष पद सौंपा जा सकता है और हाउसिंग बोर्ड में गिरिराज दंडोतिया को अध्यक्ष बनाया जा सकता है। जिस दिन ये खबर आई, इत्तेफाक हो सकता है या प्री प्लान्ड हो सकता है, जो भी इसे कह लें, इस खबर के आने के चंद घंटे बाद ही ये खबर भी आई कि कैबिनेट मंत्री भूपेंद्र सिंह को हाउसिंग बोर्ड का अध्यक्ष बना दिया गया है और उन्होंने उस अध्यक्ष पद पर पद ग्रहण भी कर लिया है। ये बेहद चौंकाने वाली बात थी क्योंकि वैसे ही बीजेपी में अभी बहुत मारामारी है, मंत्री पद, लाभ के पद, इनका किस तरह से ऐसे बांटा जाए कि क्षेत्रीय संतुलन भी बना रहे और पार्टी में असंतोष ना फैले। ऐसे में सागर जिले से, जहां से तीन मंत्री पहले से ही Shivrajcabinet में हैं, उसी के एक मंत्री को एक बड़े बड़े मंडल का अध्यक्ष पद बना देना ये साबित करता है कि शिवराज शायद नहीं चाहते कि ऐसे किसी भी बहुत बड़े निगम मंडल में शायद शिवराज, शायद सिंधिया समर्थकों की एंट्री हो सके, उसे इस तरीके से माना जा रहा है। भूपेंद्र सिंह वैसे भी बेहद खास माने जाते हैं शिवराज सिंह चौहान के। दूसरी खबर ये भी आई कि शिवराज और भूपेंद्र में ही तनातनी हो गई है, उन्होंने अध्यक्ष पद ज्वाइन किया तो ये खबरें भी आई कि शायद वो कैबिनेट का पद अब छोड़ देंगे और कैबिनेट में सिंधिया समर्थक की एंट्री होगी। तो ये सियासी सस्पेंस madhya pradesh की सियासत में बहुत ज़्यादा बना हुआ है। मंत्रिमंडल विस्तार होने तक, निगम मंडल में नियुक्ति होने तक ये सस्पेंस संभवतः इसी तरह बरकरार रहेगा। नमस्कार।